हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो आज की जो वीडियो है इसमें तीन हम लोग महत्वपूर्ण बातों पर बा, जो है बात करने वाले हैं। नंबर एक है आपका b.ed vs btc का मामला, जिस पर आज जो है आपको सुप्रीम कोर्ट में ऑर्डर देखने को मिल सकता है। और दूसरा है UPSSSC से दो बड़ी खबर है और साथ ही साथ रेलवे भर्ती पर हम लोग बात करने वाले हैं। तो अगर आप लोग चैनल पर नए और आप इसी प्रकार की रियल और ऑथेंटिक अपडेट चाहते हैं तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को आप जरूर दबाइए। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। फिलहाल b.ed vs btc का मामला क्या है तो आपको पता है कि ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस के बाद में बीएड को प्राइमरी में मान, माना नहीं जा रहा है, उनको पात्र नहीं माना जा रहा है। ऐसे में जो है मध्य प्रदेश यानी जबलपुर हाई कोर्ट में केस चल रहा है और ये केस इसलिए चल रहा है कि वहां के जो बीएड के जो डिग्री धारक हैं, जो वहां के शिक्षक भर्ती में नियुक्त हो चुके हैं, वो अपनी नौकरी को बचाए रखेंगे या नहीं बचाए रखेंगे। इसी बीच जो deled की तरफ से जो वकील है मीनाक्षी अरोड़ा जी, वो बार बार ये कह रही हैं कि पच्चीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को राजस्थान हाई कोर्ट में ये आर्डर आता है कि जो एनसीटी का जो दो हज़ार अठारह का गजट था उसको रद्द किया गया है। अब मध्य प्रदेश में वैकेंसी दो हज़ार इक्कीस के बाद आई है तो ये लोग वैलिड कैसे हो सकते हैं। इसी बीच जो बीएड की तरफ से जो वकील हैं वो ये कह रहे हैं कि नहीं, जो यहाँ पर पूरे देश के लिए जो चीजें लागू होती हैं वो सुप्रीम कोर्ट के आर्डर से लागू होती है, ना कि किसी राज्य के हाई कोर्ट से लागू होती है। और सुप्रीम कोर्ट ने आदेश जो है अपना ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को दिया था, जो कि इससे पहले से भर्ती मध्य प्रदेश में चल रही, तो ये बच्चे जो है वैलिड हो सकते हैं। फिलहाल इस पर लगातार सुनवाई चल रही है, कल भी इस पर सुनवाई चली थी और आज भी इस पर सुनवाई होगी और उम्मीद है कि आज इस पर आर्डर आ भी जाएगा। तो जो भी अपडेट होगी देखा जाएगा। फिलहाल हम तो यही कहेंगे कि किसी भी बच्चे की नौकरी नहीं जानी चाहिए, ठीक है। बीएड हो ना हो अलग की बातें हैं, बट नौकरी तो किसी की नहीं जानी चाहिए। बीएड वैलिड होगा नहीं वैलिड होगा वो तो हम बाद की बात देख लेंगे। चाहे उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती हो, चाहे मध्य प्रदेश वाले बच्चे हो, चाहे छत्तीसगढ़ के हो, चाहे वेस्ट बंगाल के हो, जहां पर बीएड छात्रों ने एक भी दिन जाकर क्लास में पढ़ा दिया है बच्चों को, नियुक्ति ले ली है, वो लोग नहीं हटने चाहिए, ये मैं जानता हूं। फिलहाल देखते हैं आज क्या होता है। आज जो भी आदेश होगा वो मैं आपको अपने चैनल पर सबसे सही, सबसे सटीक और सबसे तेज मैं आपको बताऊंगा, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर बने रहे। चलिए बढ़ते हैं आगे की अगली अपडेट देखते हैं क्या है।
चलिए तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम लोग बात करने वाले हैं बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा यानी b.ED ENTRANCE EXAM की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि आपको चक्षु पब्लिकेशन की मिल जाएगी। आप यहां पर देख सकते हैं पूरी स्टडी गाइड बुक है, सिलेबस के अनुसार बनाया गया है, नवीनतम पैटर्न पर आपको ये जो है बुक देखने को मिल जाएगा। किससे कितने कितने नंबर आते हैं, सिलेबस क्या है, पैटर्न क्या है, वो सारी चीज़ें आपको इस बुक में देखने को मिल जाएंगी। और इसमें आपको प्रीवियस ईयर पेपर भी देखने को आपको मिल जाएगा और साथ ही साथ पूरी कंप्लीट गाइड है, यानी ये बुक पढ़ लेंगे तो आपका जो b.ED ENTRANCE EXAM है इससे बाहर आपका नहीं आने वाला है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप किसी भी अगर बुक स्टोर पर भी लेना चाहते हैं तो वहां से भी आप ले सकते हैं। साथ ही साथ आप लोगों को स्क्रीन पर यहां पर दो बुक इनकी और दिख रही है, अगर आपको चाहिए तो ये भी आप बुक जो है आप ले सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप ले लीजिए इसको।
UPSSSC से दो बड़ी अपडेट है। UPSSSC pet की जो अंतिम उत्तर कुंजी है, रिवाइज्ड आंसर की है, उसको जारी कर दी गई है। आप UPSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप रिवाइज्ड आंसर की को आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अट्ठाईस और उनतीस अक्टूबर को ये परीक्षा हुई थी और इसकी जो पहली आंसर की थी वो छह नवंबर को आई थी। बाकी आप लोग जो है यहाँ पर देख लेते, इसको देख सकते हैं और जितना नंबर आपका इस आंसर की से सही आ रहा है लगभग उतने ही नंबर आपको जो रिजल्ट आएगा पेट का उसमें भी आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए अगली अपडेट है पेट का, जो अनुदेशक की भर्ती जो आई थी उसकी परीक्षा जो है 25 फरवरी को होगी, इसकी भी डेट जो है वो अनाउंस कर दी गई है। तीसरी और बड़ी अपडेट है रेलवे में वैकेंसी को लेकर के। आप सभी लोगों को पता है कि रेलवे में बहुत बड़ी वैकेंसी आती है, क्योंकि रेलवे एक बहुत बड़ा भर्ती बोर्ड भी है, रेलवे बहुत बड़ी भर्ती निकालती भी है, क्योंकि भाई बहुत लंबा इसका क्षेत्र भी है। तो ऐसे में जो छात्र हैं वो ये कह रहे हैं कि जब इतनी बड़ी वैकेंसी रेलवे से आती है तो उसमें आप हमें पाँच से छह हजार वैकेंसी का झुंझुना आप क्यों देते हैं। अभी आप एल एल पी उठाकर देखिए कितनी कम वैकेंसी आई है। इसी पर छात्र जो हैं आज हैशटैग चलाने वाले हैं, उन्होंने पूरा ब्यौरा भी दिया है। इन्होंने हैशटैग 25 जनवरी को क्या चलवाने वाले हैं, लिखा है इसमें hashtag increase railway ALP technician vacancy. इन्होंने ये भी कहा है और साथ ही साथ ये भी कहा कि in railway ALP and technician that must be over seventy thousand vacancy should be released with minimum three years age relaxation. यानी कि ये कहा है कि जो रेलवे एएलपी एंड टेक्नीशियन उसमें सत्तर हजार से अधिक वैकेंसी निकाली जाए और सब में तीन साल की छूट भी दिया जाए। इन्होंने ये भी बताया कि आरआरबी जेई में पंद्रह हजार से ज्यादा पोस्ट खाली हैं, सीनियर सेक्शन इंजीनियर यानी आरआरबी एसएससी में छह हजार से ज्यादा पद खाली हैं, ग्रुप डी में पचास हजार से ज्यादा पद खाली हैं, वहीं पर एनटीपीसी में बीस हजार से ज्यादा पद खाली हैं। तो जब इतने पद खाली हैं, यानी टोटल इन्होंने यहां पर बताया है after a long waiting for six years students deserve 1.5 lakh post to be released by railway. इन्होंने कहा है कि छह साल से कोई वैकेंसी नहीं आई है, डेढ़ लाख से ज्यादा पद खाली हैं, तो आप थोड़ी थोड़ी वैकेंसी क्यों निकाल रहे हैं, आप इकट्ठे ही सारी वैकेंसी निकालिए जिससे बहुत सारे जो बेरोजगार छात्र हैं वो इसमें अपना जो है लक आजमा सकें और अच्छे से यहाँ पर तैयारी करके वो अपनी एक सीट ले सकें। तो इसी को लेकर के आज जो छात्र हैं वो यहाँ पर करने वाले हैं आज हैशटैग कैंपेन, ठीक है, यानी ट्विटर पर हैशटैग करेंगे, ट्विटर यानी जो अभी एक्स के नाम से जाना जाता है। अब देखना यह होगा कि आप लोग इसमें क्या करते हैं। हैशटैग आप एक बार जरूर देख लीजिए, लिखा है hashtag increase railway ALP technician vacancy. तो ये चीजें आप देखिए, बाकी जो भी अपडेट होगी वो मैं आपको दिन में बताऊंगा, चाहे वो b.ed vs btc का मामला हो, रेलवे वाला मामला हो, हर एक अपडेट आपको चैनल के माध्यम से मिलेगी। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।